मैं यम भाईया से मिलने की आतुर हूँ क्या अश्विनी कुमारों ने यम भाईया तक मेरा संदेश नहीं पहुचाया क्या अश्विनी कुमारों की दिव्वी शक्ती यम लोग तक पहुचने में सक्षन नहीं हुई क्या भाईया यम मेरा संदेश सुनकर भी मुझे दर्शन देने की इक्षुक नहीं है बहन यमना उद्विग्ण ना हो मुझे तुम्हारा संदेश मिल गया है मैं यम लोग की एक समस्या सुल जाकर शिग्र ही तुम्हारे समीप लौट कर आऊंगा निचलितना हो बहन यमना यम भाईया शिग्र ही आपके समीप आएंगे परंतो वे आकर लौट क्यों गए बहन यमना आपसे सत्य अज्यात नहीं है कि प्राणियों के प्राण हरन करते करते यम भाईया का सौभाव बहुत क्रूर हो गया था श्री हरी कृपा से प्राप्त दिव्य अम्रित का पान करवा कर हमने उनके हिर्दय में दया और करणा को जागरित कर दिया है बहन अब जब यमदूत किसी प्राणी के प्राण हरने जाते हैं तो यमलुक के स्वामी यमराज बधुर वचन सुना कर यमदूतों को शांत रहने का परामर्श देते हैं इसी कारण उन्हें एक शण का भी आवकाश नहीं मिल पाता किन्तु वे आपसे भेट करने शेख्र पधारेंगे आप निश्चिंत रहें त्राणाम मैं श्रद्था हूँ हर सतकर्मी के हिर्दे में उठती सतकर्म की आभा मैं ही तो हूँ हर कर्म योगी के कर्म का पारिश्रमिक भी मैं ही हूँ मैं श्रद्था हूँ द्रू के विनम्र प्रार्थना से प्रसन्य उत्तान पाद अपना निर्णय बदलते हैं सूरे पुत्रे यमुना भी अपने भाईयों अश्वने कुमारों से अम्रित प्राप्त करती हैं उधर यम्राज के सामने यम्दूर प्रितात्माओं को घसीर्ट कर लाती हैं हमें दया करो देख देख क्या हो यम्दूरो गोड़े लगा कर इन मूर्खों को शाम करो हम आपके अनुज अश्वनी कुमार है हमारे पिता श्री जब तब पुरत के कारण श्री हरे विश्णू ने प्रसंद होकर हमारे पिता श्री सुर्य देव के श्रीर से ही उत्पन किया है जेश्ट भराता इस समय हम आपको संसार का सबसे अधिक स्रेश्ट पदार्थ भेट करने के उद्देश से यमलोक में प्रकट हुए है इसे घ्रण करें भराताश्री जेश्ट भराता श्री जगदीश्वर भगवान विश्णू की किरपा और पिता श्री सूर्य देव की आज्या से इस अम्रत पर आपका पूर्ण अथिकार है मन में उड़ते संदेह का त्याग कर आपनी संकोज इस अम्रित को ग्रण करें इस अम्रित पान का सुपरिणाम शेगर ही आपके समुख आ जाएगा हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है प्रिया दिछो है इस अम्रित का पान करने से अपे ने मन में देया और प्रेम की भावनाव हुher हुरे जेश्ट प्राता शरी कि इस अम्रत की दिव्यता से अधर्द पर्ण फी उन्हें जी वित हो सकते हैं हम सेट प्राता शरी हम आपकी न्याय व्याउस्था में अस्तखशेव करने के चुख 역시 in अम्रत, इन म्रत प्राणियों की आत्माओं को प्राप नहीं हो सकता। भाईय अम्राज, यदि आप आज्या दें, तो हम आप से एक निवेधन करने के चुक हैं। अवश्य, अवश्य श्रोरी कुमारो, कहो, तुम क्या कहने के चुक हो। जेश्ट भ्राताश्री, आप प्राणि लोग के मोह से मोहित, इन म्रत प्राणियों की आत्माओं के साथ दया एवं साहन भूती का वैवार करें। जेश्ट भ्राताश्री, जिस सत्य का ज्यान, आप इने कोडों की मार से भाइबीत करके कराना चाहते हैं, वही प्रेम के मधूर शब्दों द्वारा भी कराया जा सकता है। प्रोद, प्रतिशोद और हिंसा की आयू तो शनिक होती है। किन्तु प्रेम, प्रेम तो आधी और अनन्द है। प्रेम के मधूर शब्दों से। ये दया की पात्र, मृत प्राणियों की आत्माएं अनिवारी मृत्यू की भयानक पीड़ा से मुक्त हो सकेंगी। जेश्ट भ्राता, आप इन्हें जन्मृत्यू, आत्मा परमात्मा, पाप पुन्य के रहस्य और तत्वों का ज्यान करा सकते हैं। भ्राता शुरी, इन मृत प्राणियों की आत्माएं आपके डंड की नहीं, कृपा और दया की पात्र हैं। तुम दोनों का कथन पूर्ण सत्य है। इंतो हमारे कथन पर संदेह न करें, जेश्ट भ्राता। यदि आप इन मृत प्राणियों की आत्माओं से रेम पूर्ण वहवार करेंगे। तो प्राणी लोक में सतकर्मों का उदय होगा। यम लोक के वहवार की सुगंद से प्राणी लोक का प्राणी, सतकर्मों और जब तब प्रत की ओर प्रिवित होगे। महराजी, इन मृत आत्माओं ने दुश्कर्म कम सतकर्म अधिक किये। प्रत आत्माओं संसार की न्याय विवस्ता के कारण। हमें शरीर से प्राणों को निकालने का कठोर कारेक करना पड़ता है। किन्तो आप दुखी नहों। पूर्व कर्मों के अनुसार आपको यहां नय प्राप्त होगा। यह ब्राजी की जय हो। आपने जो सतकर्म किये हैं, आपको उसके सुक्री प्राप्ती होगी। और जो दुशकर्म किये हैं, उसकी पीड़ा आपको भुगतनी पड़ेगी। जो भविश्य के जन्मों में आपको सतकर्म करने के लिए प्रेरित करेगी। जम्राजी की जय हो अनु जश्वनी कुमारों मैं तुम दोनों पर बहुत प्रसंदू हूँ कहो मैं तुम्हारा क्या प्रिये करूँ जेश्त भ्राताश्री यदि सत्य ही आप हम पर प्रसंद है तो श्रीगरी हमारी बहन देवी यम्ना को अपने दर्शनों से धन्य करें। हाँ भ्रहाता शरी। बहनियमुना आपके दर्शनों के लिए आतूर है। बहनियमुना का संदेश सुनाकर तुम्न दोनों ने मिरनीर्डे को आंनद से और भर दिया है। तुम दोनों का गल्यान हो। शित्रगुप्चि। आग्या सवामी मेरे लोटने तक यम नियोमों का नियम पूर्वक पालन कीजेगा मैं बहन यमना से भेट कर शीक रही हम लोग लोटूंगा जो आग्या सवामी मैं यम भाया से मिलने की आतुर हूँ क्या अश्वनी कुमारों ने यम भाया तक मेरा संदेश नहीं पहुचाया क्या अश्वनी कुमारों की दिव्वी शक्ती यम लोग तक पहुचने में सक्षम नहीं हुई क्या भाया यम मेरा संदेश सुनकर भी मुझे दर्शन देने की इ नहीं है कि अब पहन यमुना उद्विग्ण ना हो मुझे तुम्हारा संदेश मिल गया है यंद्वार्व की एक समस्या सुल्जा कर शिक्र ही तुम्हारे समी प्लॉट कर आऊंगा कि निचलितना हो बहन यमुना यम भाईया श्रेग्रही आपके समीप आएंगे परंतु वे आकर लौट क्यों गए बहन यमुना आपसे सत्य अज्यात नहीं है कि प्राणियों के प्राण हरन करते करते यम भाईया का सौभाव बहुत करूर हो गया था श्री हरी कृपा से प्र अब जब यम्दूत किसी प्राणी के प्राण हरने जाते हैं तो यमलुक के स्वामी यम्राज मधुर्वचन सुनाकर यम्दूतों को शांत रहने का परामर्श देते हैं इसी कारण उन्हें एक शण का भी आवकाश नहीं मिल पाता किन्तु वे आपसे भेट करने शेख्र प नारायन, नारायन नारायन, नारायन नारायन, नारायन जिनके अटास का स्वर बिना बात को संसार में गुंचता रहता है वो आज इस प्रकार निराश, शांत और उदास क्यों है नारायन, नारायन जग्दिश्वर भगवान विश्नु के इच्छा संसार में शनी देव के पनोती के नाम से प्रसिद्ध, धैया और साड़े साती तुमारी उदासी का रहस से जानने को नारत का जिग्यासु मन विचलित हो रहा है शनी देव क्या नचरों अपनी उदासी का कारण तो मुझे बताओ शनी भक्तों क्या तुमने भाग्य विधाता शनी देव को प्रसन्म करने के लिए मौन वरत धारन कर लिया है तुम मेरी बात का उत्तर क्यों नहीं देते नाराइन नाराइन धैया साड़े साती मेरी बात का उत्तर तो दो भक्तराज नारत जी शनिदेव की पनोदी के रूप में विख्यात ढहिया और साड़े साती को मौन देखकर आप चकितना हो नारायन, नारायन आ नारजी, अब इन दोनों की वाणी सदा सदा के लिए मौन हो गई है अर्थात? अर्थात ये, कि हमारी इच्छा मात्र से धैया और साड़े साथी एक शब्द भी बोल नहीं पाएंगे भागे विधाता शनिदेव, आपने ऐसी अनिच्छा पूर्ण इच्छा की ही क्यों? नारायन, नारायन आप तो इस सत्य से परिचित है नाराज जी, कि इस संसार में हम भागे विधाता शनिदेव प्राणियों के दंड का निर्धारण करते हैं इसलिए हमने भी निर्णे ले लिया, कि प्राणियों के दंड के निर्धारण में हम हिंसा, कुरूरता का सैयोक कभी नहीं लेंगे, कभी नहीं नाराज जी नारायन, नारायन, भागी विधाता शनिदेव, आपने आया ये महान परिवर्तन, मेरे आश्चरी की समस्त सीमाओं को लांगने लगा है नारायन नारायन भागी विधाता शनीदेव, क्या बात बात पर भायानक अटाहस करने के स्थान पर आपने सदा इसी प्रकार मुस्कुराते रहने का प्रण कर लिया है? क्या आपकी विध्वनसक, विनाशक, भैनक और मारक कुद्रिष्टी से संसार का कोई भी प्राणी आहत नहीं होगा? नरजी, इस संसार का कोई भी रहसे आपके लिए रहसे नहीं, आपको भली भांती ग्याद है, कि हमारे छोटे भाई, दोनों अश्विनी कुमारों ने हमें, अमरित पान करवा के, हमारा गाया कल्ब करते हैं। नारायन, नारायन, गाया कल्ब, अर्थात? हाँ, नाराजी, यदि अब हम किसी प्रक्रोधित होते हैं, अत्मा उसके दुष्कर्मों से उत्तेजित होकर, कुद रिष्टी दानने का प्रयास भी करते हैं, नाराजी, तो हमें अपने भाईयों के बेम पूर्ण स्वर सुनाई देते हैं। स्वर, कैसे स्वर भाग्य विधाता शनी देव? देवर्शीर, इस संसार के समस्त, राग द्वेश, छल कपठ, नेती, अनेती, कुनेती, भा, इर्शा को आश्य प्रदान करने वाले विध्वन्सक शक्तिय क्या दिष्ठाता, भाग्य विधाता शनी देग, अपने भाईयों के प्रेम की कोमल डोर से बंद गए हैं। नाराइड, नाराइड, देवर्शीर, किसी प्राणी के दुष्कर्मों से क्रोधित होकर, हम जब कोद्रिष्टी दालने का विचार भी करते हैं, तो हमें अपने भाईयों के मधुर सुवर सुनाई देते हैं, कि इन पर दया करें, ब्राता श्री, इन पर दया करें, इने द कोमल डोर से बंदे हम, इन प्राणीों को दंडित कैसे कर सकते हैं, प्रेमरस की मिठास ऐसी ही होती है भागि विधाता, जो एक बार इसका स्वाद चक लेता है, वो जीवन भर इसकी मिठास से आनंदित रहता है, किंतु, किंतु, किंतु क्या भक्तराज, नारायन, नारायन शनिदेव, सृष्टी के विधान के अनुसार, आप दंड नायक है, प्राणियों के दुश्कर्मों का दंड देना, आपके अधिकार ख्षेत्र में आता है, क्या आपने भाईयों के प्रेम की कोमल डोर में बंद कर, आपने दंड योग प्राणियों को भी दंड न देने का मिरने कर लिया है देवर्शी के दंड के पात्र को हम अवस्च्छ करेंगे कि इन वह किन्तु कि ने कि भांती बीडित और प्रताडित करके नहीं कूझ नारायन नारायन अर्थाथ पिर किस प्रकार दंडित करेंगे आप देवर्शी जो हमारी भक्ति हमारा जब तप व्रत करेगा हम उसे संसार का सर्वत्तम सुक्प्रदान करेंगे किन्तु किसी अन्य की पूजा आराधना करने वाले से हम इर्शा और द्वेश भी नहीं रखेंगे इसे नाही केवल हमारे भक्तों को हमारे भकति के शक्ती का परिजय प्राप्त होगा अपित्तु वे हमारे भक्ति में सदा सदा के लिए लीन हो जाएंगी नारायन नारायन भाग्वधाता शनीदेव क्या इसी कारण आपके पनोथी के रूप में विख्यात धैया और साड़े साती की आपको आवश्यक्ता नहीं क्या इसी कारण आप नेने वाणिहीन कर दिया है भन्य आप नाराय जी धन्य है अनुमान लगाने में आप कभी भी चूप नहीं करते आपका कल्यान हो कि निराश नहों धैया और साणे साथी शृष्टी चक्र में कभी भी एक सा समय नहीं रहता और समय चक्र के परवर्तन के साथ आपको अपने स्वामी की कृपा अवश्य प्राफ्त होगी सुख के बाद दुख और दुख के बाद सुख आएगा ही नारायन नारायन अब भाईया यांदेव की प्रतिक्षा करना व्यर्थ है उन्हें अपने कार्ण से कभी अवकाश नहीं मिलेका एसा प्रतीत होता है कि भाईया यांदेव की अब मुझसे मिलने की कोई इक्षा नहीं है अपनी बहन की प्रति उनके प्रेम में दिखावा ही शेश है कि अब मुझे अपनी जल्धारा में विलीन हो जाना चाहिए अपने भाई की व्यस्तता के कारण तुष्ट ना हो बहन हमें शमा कर दो कर्म के बिना जीवन की कोई गती नहीं है बहन किन्तु अब मैं तुम्हारी इच्छा तक तुम्हारे साथ रहूंगा कैसी हो बहन आपकी कृपा से मुझे यहां कोई कश्ट नहीं है भाईया मुझे यह जानकर हार्दिक आनंद हुआ कि हमारे छोटे भाईयों अश्वनी कुमारों ने आपकी कुरूरता को समाप्त कर दिया है वास्तव में यह ज्याद करने के पहले मैं सदा यही सोच कर दुखी रहती थी कि यह प्राणियों के प्रान हरन करने का कैसा गुरूर कर्म आपने अपना लिया है मैं तो यही सोच रही थी भाईया कि इश्वनी कुमारों के अमरत पान के पश्चात भी आपकी हर्दय की निर्मंता का अंत नहीं हुआ अपनी निर्मंता और कुरूरता के कारण ही आपकी हर्दय में आपकी बेहन यमुना के कोई स्मृति शेष नहीं बची बहन यमुना जो तुम कह रही हो वो अम्रित पान के पूर्व परम सत्य था परन्तु अब गोरा सत्य है कहो बहन इतने दिनों तक तुम्हारे समीब ना आने के प्राइच्चित सरूप हम तुम्हें क्या प्रदान करें अपनी इच्छा निसंकोच कहो बहन हम तुम्हारी हर इच्छा पूर्ण करेंगे भाईया यदि आप सत्य ही मेरी इच्छा पूर्ण करने के एक्छुक हैं तो सर्व प्रथम मैं अपने हातों से बनाया स्वादिष्ट भोजन आपको कराना चाहूंगी ज्याद नहीं भाईया अपने कार्यों में व्यस्त रहने के कारण आप ठीक से भोजन कर पाते हो अथ्वा नहीं सत्य कहिए भाईया आपने अब तक विवा किया या नहीं आपको प्रेम से खिलाने वाला कोई है अथ्वा नहीं बहन यमना इस विश्य में निर्णय मुझे नहीं विधाता को करना है आपके विश्य में विधाता के इस निर्णय की मुझे भी प्रतीक्षा है तो चले भाईया यमना के जल महल में चलकर पोजन करहन कर लीजिए अवश्वा झाल